Hello friends, welcome to WsCube Tech. मैं Virendra. How to write a professional email, एक फॉर्मल अच्छा सा email कैसे लिखना है, आप कहीं ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं या, या फिर आपको इंटरनल टीम्स को email करना है या फिर एक्सटर्नल टीम जो आपके क्लाइंट्स वगैरह उनको email करना है, तो फॉर्मल आपको emails करने होते हैं। तो आप वो कैसे करेंगे, प्रॉपर फॉर्मेट क्या होता है, स्ट्रक्चर क्या होता है emails का, वो हम एक एग्जाम्पल के साथ स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को देखेंगे। तो फर्स्ट हम ये देखते हैं कि formal email कब करते हैं, आपको कब formal email करना है, आप कब आपको कैजुअल टोन यूज़ कर सकते हो, कब फॉर्मल यूज़ करना है आपको। तो फर्स्ट जैसे आपको किसी को ऐसे आदमी को या ऐसे पर्सन को email कर रहे हैं जिसको आप जानते नहीं हैं, तो आपको हमेशा ध्यान रखना कि आपको फॉर्मल लैंग्वेज यूज़ करनी है email में। देन कोई बिजनेस पर्पज़ के लिए email कर रहे हैं, चाहे क्लाइंट्स को कर रहे हैं, किसी पार्टनर्स को कर रहे हैं, तो हमेशा आपको फॉर्मल यूज़ करनी है। और बहुत बार ऐसा होता है कि हमको पता नहीं होता, डाउट में होता है कि इस पर्सन को मैं जानता भी हूँ या फिर नहीं जानता हूँ और मैं इसको फॉर्मल email करूँ या इनफॉर्मल करूँ। आप डाउट में हो तो डाउट में जब भी हो हमेशा formal email use करना चाहिए आपको। और to someone who is in authority, for example आप कंपनी के मैनेजमेंट में किसी सीईओ को या फिर एसवीपी वगैरह को email कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमेशा आपको फॉर्मल लैंग्वेज यूज़ करनी है। आप दूसरे इंटरनल टीम्स में समझ लीजिए आप किसी को पर्सनली जानते हैं, कोई फ्रेंड्स वगैरह हैं आपके, तो वहाँ पर आप थोड़ा कैजुअल भी हो सकते हैं। लेकिन जब अथॉरिटी में कोई पर्सन हो उसको email करो तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि आपकी लैंग्वेज फॉर्मल होनी चाहिए। तो एग्जाम्पल देखेंगे कि कोई मीटिंग के बारे में इन्होंने फॉर्मल यूज़ किया है और इसी को अगर कैजुअल देखे जाएंगे तो यहाँ पे मिस्टेक ये होती है कि इन्होंने लिख दिया सी या देर और स्माइली वगैरह यूज़ कर ली, तो ये कैजुअल टोन होता है, ये आपको यूज़ नहीं करना होता फॉर्मल लैंग्वेजेस में। तो अब देखते हैं कि स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस कैसे फॉलो करके एक प्रॉपर email आपको फॉर्मली यूज़ करना है, कैसे लिखना है आपको। तो फर्स्ट चीज़ आती है आपकी कि Subject Line. Subject Line का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है। Subject Line अगर इंफॉर्मेटिव होती है थोड़ी और उसमें पता चलता है कि पर्पज़ क्या है email का, तो क्लिक भी हो जाता है, ओपन भी कर लेते हैं उसको लोग मेल, नहीं तो बहुत बार सोचते हैं कि बाद में ओपन करेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि छोटी सी मेल लाइन होनी चाहिए, सिक्स टू टेन वर्ड्स आपको ध्यान रखना है कि सिक्स टू टेन वर्ड्स के अंदर, और उसके अंदर जो कॉन्टैक्ट, आपका जो कॉन्टेक्स्ट है, आपका जो मैसेज है या पर्पज़ है उस email का, वो, वो आपको यूज़ करना है वहाँ पर। देन सैल्यूटेशन, सैल्यूटेशन का मतलब है कि ग्रीटिंग। जब आप भी कोई किसी के साथ कन्वर्सेशन स्टार्ट करते हैं तो ग्रीटिंग से शुरू करते हैं, तो emails में भी यही ध्यान रखना है कि ग्रीटिंग्स हमेशा यूज़ करनी है आपको। तो ग्रीटिंग्स में फॉर्मली आप कुछ ऐसे एग्जाम्पल देख लेते हैं जो फॉर्मली यूज़ करते हैं, हे वगैरह अपने को यूज़ नहीं करना है, कैजुअल टोन हो जाता है और इनफॉर्मल वे है ईमेल कम्युनिकेशन में। तो जैसे आपने यूज़ कर लिया dear and then first name, dear और जो पर्सन का फर्स्ट नेम है वो यूज़ कर लिया आपने, जैसे आप मुझे email कर रहे हैं देन डियर वीरेंद्र, और फिर दूसरा example dear mister miss last name. जब ये ध्यान रखना आपको कि मिस्टर और मिस जब यूज़ करते हैं तो हमेशा आपको लास्ट नेम यूज़ करना है उस पर्सन का। जैसे मुझे आप कर रहे हैं तो देन डियर मिस्टर सोनी, तो उस हिसाब से। Then hello mister miss last name. और किसी को मॉर्निंग में मैसेज कर रहे हैं तो गुड मॉर्निंग और फर्स्ट नेम यूज़ कर सकते हैं, good evening first name use कर सकते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल है कि आप फॉर्मली ये सब वर्ड यूज़ करना है। अवॉइड करने जैसे वर्ड है कि हे वगैरह अपन जो यूज़ करते हैं इंस्टाग्राम फेसबुक वगैरह पे चैटिंग में, वो आपको अवॉइड करना है फॉर्मली।
Then salutation के बाद आपका आएगा ओपनिंग सेंटेंस। ओपनिंग सेंटेंस मतलब जब आप सेंटेंस मेल का फर्स्ट वन या टू लाइन्स होती है वो होती है ओपनिंग सेंटेंस। तो जैसे कि आप ये यूज़ कर सकते हैं, I hope you are doing well, I hope you enjoy your weekend. For example आप मंडे को ईमेल कर रहे हैं किसी को तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, I hope you enjoy your weekend, then thanks for the quick response, किसी ने आपको जल्दी रिस्पॉन्ड किया मेल में तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। Half I hope this email finds you well. तो कुछ ये एग्जाम्पल है अच्छे ओपनिंग सेंटेंसेस के जो आप यूज़ कर सकते हैं। देन बॉडी, बॉडी होती है जो यहाँ पे आपका मेन जो मैसेज है आपका, जो आपको देना है, उनको कम्युनिकेट करना है, वो पार्ट है जो मतलब ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है जो आपकी, उसको बॉडी कहते हैं। उसमें वो आपको कैसे स्टार्ट करना है, तो उसमें आपको ध्यान रखना कि आप ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं, I am getting back to you about, पहले कोई बात हो रखी है उस हिसाब से उन्होंने आपको वापस उनको बताना है, कुछ आगे इन्फॉर्मेशन देनी है। देन एज डिस्कस्ड, कोई डिस्कशन पहले हो रखा है उसमें आगे आपको कोई इन्फॉर्मेशन और देनी है। Then I am writing to follow up on a last conversation, समझ लीजिए आपने किसी को पहले मेल कर रखा है उसने रिस्पॉन्ड नहीं किया आपको, तो आप उनको फॉलो अप लेना चाहते हैं तो उस इससे स्टार्ट कर सकते हैं और फिर अपनी बात शुरू कर सकते हैं। I wanted to get in touch to, फिर आप अपनी बात शुरू कर सकते हैं। तो इस हिसाब से आपको ओपनिंग सेंटेंस शुरू करना है और उसके बाद में बॉडी का पार्ट आपको कवर करना है। देन उसके बाद आपको ईमेल को क्लोज कैसे करना है, तो क्लोज के लिए आप ये यूज़ कर सकते हैं कुछ examples. I look forward to hearing from you, I look forward to meeting you the next Monday, I look forward to the next step in the process, और प्लीज़ एडवाइज एज नेसेसरी, या फिर कोई और आपने जिसको क्लाइंट को इन्फॉर्मेशन दे दी आपने किसी प्रोडक्ट के बारे में और उनको आप लास्ट में कह सकते हैं कि और भी आपके कोई क्वेश्चन है तो हमको आप फील फ्री करिए उसके लिए, उनको बता दीजिए और कोई क्वेश्चन है तो। देन ये क्लोजिंग के बाद आपको सिग्नेचर यूज़ करना है। सिग्नेचर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है कि हम फॉर्मल यूज़ होती है और बहुत, बहुत बार इनफॉर्मल यूज़ कर लेते हैं लोग। तो फॉर्मल के कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे सिंसियरली यूज़ कर सकते हैं, बेस्ट यूज़ कर सकते हैं, सिंपली बेस्ट यूज़ कर कर आप आगे अपना नाम और जॉब टाइटल और कंपनी का नाम यूज़ कर सकते हैं। देन रिगार्ड्स, रिगार्ड्स में आप सिर्फ सिंपल रिगार्ड्स लिख सकते हैं, वार्म रिगार्ड्स लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, बेस्ट रिगार्ड्स लिख सकते हैं, फिर सिर्फ थैंक यू के साथ भी आप लिख सकते हैं सिग्नेचर में। और इन वर्ड्स के साथ, वर्ड्स के बाद में कॉमा लगाने के बाद आपको नेक्स्ट एंटर करके वहाँ पे अपना नाम यूज़ करना, फुल नेम, और उसके बाद अपना जॉब टाइटल। और एक्सटर्नल किसी क्लाइंट वगैरह को ईमेल कर रहे हैं तो आप जॉब टाइटल के बाद अपनी कंपनी का नाम भी यूज़ करना चाहिए आपको। तो एग्जांपल देख लेते हैं एक formal email का। ये इंटरनल कम्युनिकेशन का है जिसमें कोई आ, किसी पर्सन ने कंपनी में न्यू ज्वाइनिंग किया है और बाकी टीम्स को इन्फॉर्म किया जा रहा है उसके बारे में। तो Subject Line लिख ली, meet the new customer support representative. तो बहुत ही क्लियर और प्रिसाइज और छोटी सी ईमेल Subject Line है जिससे सबको पता चल जाता है कि कुछ इस टाइप का सब्जेक्ट है इसमें। देन यहाँ पर डियर टीम यूज़ कर लिया, डियर वर्ड, और अपनी टीम को बोल दिया, फुल टीम को मैं मेल कर रहा है ये पर्सन। तो Then opening, I am please to introduce you to, फिर यहाँ पे ओपनिंग कर दिया, फिर बॉडी का मेन का पार्ट आ गया, फिर उन्होंने क्लोज किया है फील फ्री टू गेट और पर्सन का नेम इन पर्सन, मतलब उसको पर्सनली आप मिल सकते हैं और कोई दिक्कत नहीं उसमें। और देन यहाँ पे सिग्नेचर यूज़ कर लिया, बेस्ट रिगार्ड्स यूज़ किया इन्होंने, फिर name and then job title. तो अब इंटरनल कम्युनिकेशन के था तो यहाँ पे कंपनी का नेम वगैरह आप इन्होंने यूज़ नहीं किया। तो इस तरह से एक प्रॉपर फॉर्मल और प्रोफेशनल ईमेल आपको लिखना आना चाहिए और ये चीज़ें हमेशा आपको ध्यान रखनी चाहिए क्योंकि फॉर्मल कम्युनिकेशन बहुत नेसेसरी है। जब आप कहीं भी वर्क कर रहे हैं, चाहे इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए कर रहे हैं, अपने दूसरे टीम्स के साथ बात करने के लिए कर रहे हैं, या फिर किसी कंपनी में मैनेजमेंट से बात करने के लिए कर रहे हैं, या फिर क्लाइंट्स को अच्छा सा ईमेल लिखना है, उनको कोई प्रपोजल देना है, या फिर उनसे कोई कम्युनिकेशन पहले से चल रही है उसको कंटिन्यू करना है, तो ये हमेशा आपको प्रोफेशनली करना पड़ता है। तो प्रोफेशनल ईमेल का फॉर्मेट और स्ट्रक्चर क्या होता है वो हमने डिस्कस किया। इसको आप एक बार प्रैक्टिस और करिएगा और उस पर अच्छे से वर्क करना ज़रूरी है। Thank you.